दोस्तों आज की इस video में आपको बताने वाला हूं कि आप यहां पर bajaj finance EMI card के लिए कैसे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। मैंने आपको बहुत सारी वीडियोस में ये बताया है कि आप कैसे सामान को खरीद सकते हैं, ऑफलाइन मार्केट में कैसे इस कार्ड का यूज कर सकते हैं। लेकिन आज ये बताने वाला हूं कि ऑनलाइन अगर आप इस कार्ड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जिन लोगों के पास बेसिकली क्रेडिट कार्ड नहीं है या फिर जिनके पास में क्रेडिट कार्ड है फिर भी वो यहाँ पर एक और उनको कार्ड की नीड हो रही है, तो आप यहाँ पर bajaj finance EMI card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये जो कार्ड है, हालांकि बीच में भी इसका जो अप्लाई वाला प्रोसेस है उसको कंपनी ने बंद कर दिया था कुछ प्रॉब्लम की वजह से, लेकिन फिर से अप्लाई का जो प्रोसेस है वो कंपनी ने स्टार्ट कर दिया है। और अगर आप इस टाइम पे इस कार्ड के लिए अप्लाई करते हैं तो ये काफ़ी अच्छा मौका है और काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि ये कार्ड आपको मिल जाएगा, क्योंकि अभी कंपनी के पास में कस्टमर भी कम हो गए क्योंकि इन लोगों ने अपना प्रोसेस बंद कर दिया था। तो ये लोग अपनी जो ये क्राइटेरिया है, जो टर्म एंड कंडीशन, उसको थोड़ा सा ये लोग हल्का करने वाले हैं, जिससे अगर आप अभी अप्लाई करते हैं तो पूरा चांस बनता है कि ये कार्ड आपको मिल जाएगा। तो फटाफट बात करते हैं कि कैसे ये कार्ड आपको मिलेगा और कैसे आप इसे ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको कुछ नहीं करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। उसके बाद में आपको अपने स्मार्टफोन के क्रोम एप्लीकेशन को ओपन करना है या फिर आप कोई सा भी जो ब्राउजर है उसको ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे पहले ऊपर बजाज फाइनेंस लिखना है। जैसे आप बजाज फाइनेंस लिखेंगे आपको सबसे पहले वेबसाइट बजाज फिनसर्व की देखने को मिलेगी, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप बजाज फिनसर्व पे क्लिक करेंगे, insta EMI card आपको दिख रहा है। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे, बजाज की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो यहाँ पर ओपन होकर के आ जाएगी, जहाँ से आप यहाँ पर इसके लिए ऑनलाइन जो अप्लाई है वो कर सकते हैं। अब आप देखिए कि सबसे पहले ही हमें insta EMI card वाला जो पेज है वो खुल करके आ गया हमारे सामने। और यहाँ पर ये काफ़ी सारी चीज़ें बता रहे हैं आपको, टर्म एंड कंडीशन भी इनकी पढ़ने को मिल जाएगी, कैसे क्या चीज़ें होती हैं इसके अंदर, क्या टर्म एंड कंडीशन है। साथ ही साथ इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए क्या कुछ क्राइटेरिया है, कौन कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, ये सारा का सारा सारी जो डिटेल है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगी। और आप देख सकते होंगे you can have a card loan, और यहाँ पर ये कह रहे हैं कि आप 3 लाख रुपए तक का जो लोन है वो आपको डायरेक्टली मिल जाएगा। और आप बजाज फाइनेंस कार्ड से जो भी चीज़ें परचेस करेंगे वो EMI में ही डायरेक्टली कन्वर्ट हो जाती है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले आप नीचे देख रहे होंगे आपको एक वेरीफाई मोबाइल नंबर का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। जैसे अब आप अपने मोबाइल नंबर को यहाँ पर एंटर करेंगे, गेट it now पे क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल नंबर पे एक OTP आएगी, उस OTP की को डाल करके आपको अपना वेरिफिकेशन कंप्लीट करना है। चलिए मैं फटाफट से करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों जैसे ही मैंने अपना नंबर डाल करके OTP को वेरीफाई किया, सिंपली मैं एक स्टेप आगे बढ़ चुका हूँ। और आप देख सकते होंगे यहाँ पर अभी हमारा ये फुल नेम मांग रहा है जो कि हमारे पैन कार्ड में होना चाहिए, क्योंकि सारी के सारी जो डिटेल्स हैं वो आपके आधार कार्ड और आपके पैन कार्ड से ही फैच होती हैं, आपके सिविल से ही सारी चीज़ें फैच होती हैं। तो वो आपका जो नाम है वो उसमें गलत नहीं होना चाहिए, सेम टू सेम जैसे आपके डॉक्यूमेंट में आपका नाम होगा वैसे ही सारी चीज़ें आपकी होनी चाहिए। तो यहाँ पर मैं आप सबसे पहले अपना फुल नाम यहाँ पर डाल देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते होंगे पर्सनल डिटेल का हमारे सामने जो एक सेक्शन है वो ओपन होकर के आ चुका है। यहाँ पर आपको अपनी पर्सनल डिटेल डालनी है, जैसे कि आपका फुल नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका आपके पैन कार्ड का नंबर, आपका पिन कोड, आपकी सिटी। नीचे आप यहाँ पर क्या है, सैलरीड पर्सन है या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड है, आपका जेंडर, ये सारी चीज़ें आपको चूज़ कर लेनी है। चलिए मैं फटाफट से ये सारी चीज़ें डालता हूँ और आपको आगे का प्रोसेस दिखाता हूँ। और एक चीज़ बता दूँ, यहाँ पर जो भी चीज़ें हैं वो आपको 100% सही डालनी है, अदरवाइज़ आपको ये कार्ड नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों जैसे ही आप अपनी पूरी डिटेल डालेंगे, आप देख सकते हो कि मैसेज भी आ चुका है। तो जैसे ही पूरी डिटेल डालेंगे आपको ये बता देगा कि आपको कितने रुपए का जो अप्रूवल अमाउंट है वो मिलने वाला है। तो देखिए जैसे मैंने अपनी सारी डिटेल डाली, अपना पैन कार्ड वगैरह डाला, यहाँ इन्होंने बता दिया कि मुझे 1,10,000 रुपये का जो EMI amount है वो डायरेक्टली मिल रहा है अगर मैं इस कार्ड को लेता हूँ। तो यहाँ पर अब ये डिपेंड करता है कि आपका सिविल कैसा है, आपने कोई लोन ले रखा है या फिर नहीं ले रखा है, आपने लिया था तो उसका रीपेमेंट कैसे किया, आपने डिले तो नहीं किया। तो इससे इन सब चीज़ों से आपका सिविल जो बनता है, और अगर आपका सिविल कम होगा तो चांसेस कम है, आपको कम अमाउंट मिलेगा। सिविल काफ़ी अच्छा होगा, आपकी ट्रांजैक्शन काफ़ी अच्छी होगी, लेन देन काफ़ी अच्छी होगी, तो आपको अच्छा अमाउंट मिलेगा। तो यहाँ पर मैंने हालांकि अभी तक कोई लोन वोन लिया नहीं है कभी, तो आप देख सकते होंगे 1,10,000 रुपये का मुझे यहाँ पर जो लिमिट है वो डायरेक्टली शो कर रहा है। और ये जो कार्ड आपको दिख रहा है ये कार्ड आपके घर पर नहीं आने वाला है, ये कार्ड आपके फ़ोन में होता है, ये डिजिटल कार्ड होता है। आपको बजाज की ऐप इंस्टॉल करनी है, आपको अपने अकाउंट को लॉगिन करना है और जैसे आप लॉगिन करेंगे ये सारी की सारी डिटेल आपके फ़ोन पे ही होंगी और यहीं से आप पेमेंट वगैरह जो सारी चीज़ें हैं वो करेंगे। तो अब देखिए अगर मैं इस अमाउंट को लेना चाहता हूँ, यानी इस कार्ड को लेना चाहता हूँ, तो मुझे प्रोसीड फॉर वेरिफिकेशन पे क्लिक करना होगा। अब क्या है, मुझे अपनी KYC complete करनी होगी। तो जब मैं KYC complete कर लूँगा उसके बाद में ये जो कार्ड है वो डायरेक्टली मुझे मिल जाएगा, ये जो अमाउंट है वो मुझे मिल जाएगा। तो KYC complete करने के लिए क्या क्या प्रोसेस है वो मैं आपको बता देता हूँ। और यहाँ पर ये भी बता रहे हैं कि आप जितनी बार अपनी कार्ड को यूज करते जाएंगे, ऐसा नहीं कि आपको 1,10,000 शुरू में मिल रहा है तो इतना ही अमाउंट आपका रहेगा। अगर आपकी लेन देन काफ़ी अच्छी होगी, जितनी बार आप ट्रांजैक्शन करेंगे, रीपेमेंट करेंगे, उतनी बार यहाँ पर चांसेस रहेंगे कि आप अपने इस EMI amount को बढ़वा सकते हैं, 3 लाख रुपए तक ले जा सकते हैं। तो प्रोसीड फॉर वेरिफिकेशन पर मैं क्लिक कर दूंगा। तो जैसे ही आप वेरिफिकेशन वाले पेज पे क्लिक करेंगे आपके सामने सारी डिटेल आ जाएगी, आपका नाम, आपका मोबाइल नंबर, आपकी डेट ऑफ बर्थ, और यहाँ पर ये जो एड्रेस है वो डायरेक्टली हमें देखने को मिल जाएगा। और आप चाहें तो आप अपना एड्रेस अपडेट एड्रेस पे क्लिक करके अपने एड्रेस को अपडेट भी कर सकते हैं। अपडेट एड्रेस से का मतलब ये नहीं कि आपके घर पे कार्ड आने वाला है, इस एड्रेस पे कार्ड वार्ड नहीं आएगा, ये ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ। अगर आपकी सारी चीज़ें सही होती हैं, एड्रेस अपडेट अगर आपको नहीं करना है तो सिंपली आप प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम प्रोसीड पे क्लिक करेंगे यहाँ पर ये कहेगा कि आप अपने KYC को वेरीफाई करिए।
तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते होंगे इन्होंने अभी ये क्या कह रहे हैं कि अभी मेरी जो KYC detail है वो वेरीफाई नहीं हो पाई है, क्योंकि मैंने आपको बता दिया मैंने अभी आज तक कभी भी लोन वगैरह के लिए कभी अप्लाई नहीं किया। तो यहाँ पर इन्होंने ये कह रहे हैं कि आपकी जो KYC detail है वो वेरीफाई नहीं हो पाई है, आप हमारे नियरेस्ट पार्टनर स्टोर पे जाकर के अपनी KYC जो डिटेल है वो सबमिट कर सकते हैं। यानी आपके मार्केट में हर जगह पे किसी भी दुकान पे भी आप देखेंगे तो Bajaj EMI card जो बोर्ड है वो लगा होता है, तो वहाँ पर जाकर के आप अपनी KYC detail जो है वो सबमिट कर सकते हैं, अपनी डिटेल्स वेरीफाई करवा सकते हैं। उसके बाद में सारी चीज़ें आपकी हो जाएंगी। तो यहाँ पर अवेल ऑफर पे यहाँ पर ये एक ऑफर भी मुझे दे रहे हैं, ये सारी चीज़ें 2 लाख रुपए तक का आप क्रेडिट डेबिट कार्ड कवरेज, तो ये सारी चीज़ें मैं अवेल ऑफर पे क्लिक कर दूंगा तो मैं ऑफर भी अवेल कर लूँगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पर बजाज insta EMI card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब कुछ भी नहीं करना है, इसमें सारी चीज़ें हो गई हैं, सिर्फ और सिर्फ जाकर के अपनी KYC जो डिटेल है उसको सबमिट कर देना है और हमारा जो कार्ड है वो हमें मिल जाएगा। हालांकि मुझे इस कार्ड की नीड नहीं है, मुझे लेना नहीं है, इसलिए मैं आपको सारा प्रोसेस समझा रहा था कि कैसे आप कार्ड को लेते हैं, कैसे सारी चीज़ें काम करती हैं। अगर आप, हालांकि ज़्यादातर चांसेस हैं कि अगर आपने ऑलरेडी कभी लोन वगैरह लिया रहेगा तो आपका ऑनलाइन ही वेरीफाई हो जाएगा और आपको जो कार्ड है वो यहीं से इशू हो जाएगा। ये सारा का सारा ऑनलाइन प्रोसेस होता है, इसमें कहीं विजिट करने की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन अगर उनको लगता है कि ये जो बंदा है वो जेन्युइन है कि नहीं है, इसकी सारी डिटेल जेन्युइन है कि नहीं है, तो उसके लिए ये आपको KYC के लिए नियरेस्ट पार्टनर स्टोर पर बुला सकते हैं वेरीफाई करने के लिए। तो ये चीज़ें हैं। बाकी आप मुझे कमेंट में बताइएगा कि आप यहाँ पर insta EMI card के लिए अप्लाई करने वाले हैं, नहीं करने वाले हैं, या फिर आपके पास में एक कार्ड है या फिर नहीं है। हमें ज़रूर से अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलना। फिलहाल दोस्तों इस video में अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो यार वीडियो को लाइक करना, और इसके साथ अगर आपने अभी तक यार चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब भी कर लेना।